नमस्कार दोस्तो, स्वागत है Tech & Non-Tech Study में है आज हम आपको SSC MTS के बारे में बताने जाएंगे यानिकि इसका निव लेटिस्ट अभी रिलीज हुआ है पैटर्न इसके बारे में बताएंगे आपको पता ही हुआ लड़ी की एक्जाम कबसे से 16 September 26-Aktuar चलेगा जो ओल पैटर्न था निव पैटर्न में तो यह है कर दोनों ओल पैटर्न में भी सेम था डिस्क्रिप्टिप्टिन में भी था और डिस्क्रिप्टिन भी था और अबजेक्टिमें फिर्स्ट पेपर में जो आना है वो क्या आना था पहले था पहले था झो डो गंटे था और उसमें कितने कॉश्चन थे 150 मार्क आने था या या निकि आप जो निव लेटेस्ट में जो पैटर्न है उसका है 100 को मार्क रहेगा कितने गंटे में? 1.5 गंटे में करना पड़ेगा 90 मिनिट्स और 100 में देखते हैं क्या का आएगा पुरानी जो ओल पैटन था उसका 2 गंटे में करना था 150 में आपके था 50 तो 25 तो 25 तो 25 तो 25 तो था 25 तो बस्ट इंग्लिस का 50 था 50 था बट अभी यह नहीं है जो अभी लेटेस्ट में अभी पैटन इस टाप में पैटन 25 25 25 25 यानि कि 100 आपको कॉशन में लेंगे और आपको टाइम कितना रहेगा? 90 मिनिट यानि कि 1.5 आवर ठोके एंड यह नहीं है यह नहीं है 90 मिनिट रहेगा 100 कॉशन हो गाए यह इसका 2nd में डिस्क्रिप्शन क्या था जो पहले था वही सेम अभी है पहले भी 50 मार्क रहता और 30 मार्क minimum 30 ताइम था यह सेम है यह तो अभी पता ही है सबको नेगटिव मार्क का 0.25 ही रहता है अभी 2.25 भी है एंड 2 लेंगज में रहेगा इंगलिस और इंदी में पेपर सेकंड क्वालिफार नेजर और विल अनली टेस्ट यॉर अलिमिनेटरी स्किल अपको पता ही है कि ऐसे आएगा लोग कि किसी टॉपिक को पूछ सकते है विल बी एलिवेजल 4 पेपर सेकंड याने कि पेपर फर्स्ट में क्वालिफार करने के बाद पेपर सेकंड में आप एलिवेल रहेंगे यह पूरा कम्प्रेटली प्रोसेसिंग है आप जल्दी जल्दी इसके लिए तयारी कर सकते हैं थैंक यू सो मच पर्सक्षाट